परिचय। बच्चों, आज हम अवकल समीकरण सीखेंगे। तो प्रश्न है कि हमें अवकल समीकरण को सीखने की आवश्यकता क्यों है? क्या कोई बता सकता है? सर, क्योंकि अवकल समीकरण एक अभिव्यक्ति है जो मात्राओं और उनके परिवर्तन की दर से संबंधित है। बहुत अच्छा। कोई और? सर, क्या हम अवकल समीकरण के माध्यम से विकास दर का वर्णन कर सकते हैं? हाँ, और एक अवकलन समीकरण का हल केवल एक संख्या नहीं है, अपितु एक फलन भी है। क्या ये दिलचस्प नहीं है? चलो अब शुरू करते हैं। इस पाठ में आप जानेंगे कि अवकलन समीकरण को कैसे हल करते हैं। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। अवकल समीकरण की कोटि और घात ज्ञात करना, अवकल समीकरण के व्यापक और विशिष्ट हल ज्ञात करना, दिए हुए व्यापक हल वाले अवकल समीकरण का निर्माण करना, पृथक्करण चर विधि द्वारा अवकल समीकरण द्वारा हल निकालना, समघातीय अवकल समीकरण को हल करना और रैखिक अवकल समीकरण को हल करना। आधारभूत संकल्पनाएं। एक समीकरण जिसमें स्वतंत्र चर, आश्रित चर एवं उनके अवकलज सम्मिलित होते हैं, एक अवकलन समीकरण कहलाता है। एक ऐसा अवकलन समीकरण जिसमें केवल एक स्वतंत्र चर सम्मिलित होता है, सामान्य अवकल समीकरण कहलाता है। उदाहरण के लिए dy बटा dx minus x log x बराबर शून्य। अवकल समीकरण की कोटि। अवकलन समीकरण की कोटि अवकल समीकरण में उपस्थित उच्चतम अवकलज होती है। उदाहरण के लिए एक बटा x गुणा डी दो वाई बटा डी एक्स वर्ग बराबर e की घात x एक अवकल समीकरण है। उच्चतम कोटि वाले अवकलज अर्थात डी दो वाई बटा डी एक्स वर्ग की कोटि दो होती है। अवकल समीकरण की डिग्री यानी घात। अवकल समीकरण में उपस्थित उच्चतम कोटि के अवकलज की उच्चतम घात उस अवकलज समीकरण की घात कहलाती है। उदाहरण के लिए एक बटा x गुणा डी दो वाई बटा डी एक्स वर्ग बराबर e की घात x एक अवकल समीकरण है।
इसे इस रूप में भी लिखा जा सकता है। एक बटा x गुणा डी दो वाई बटा डी एक्स वर्ग संपूर्ण घात एक बराबर e की घात x, अर्थात उच्चतम कोटि के अवकलज की घात एक है। उदाहरण, निम्नलिखित अवकल समीकरण की कोटि और घात ज्ञात करें। हल दिया गया है कि डी दो वाई बटा डी एक्स वर्ग की संपूर्ण घात तीन जमा डी वाई बटा डी एक्स बराबर साइन एक्स। इस अवकल समीकरण में कोटि दो है और घात तीन है। अवकल समीकरण का व्यापक एवं विशिष्ट हल। व्यापक हल। एक एनवी कोटि के अवकल समीकरण के लिए व्यापक हल एक ऐसा हल है जिसमें हल में अचर राशि c का मान बदल सकता है। उदाहरण के लिए अवकल समीकरण dy बटा dx बराबर e की घात x माइनस दो, इसे समीकरण एक से चिन्हित करें। व्यापक हल को निम्न प्रकार से प्राप्त किया जा सकता है। समीकरण एक के दोनों तरफ़ समाकलन करने पर हमें प्राप्त होता है y बराबर e की घात x माइनस दो x प्लस सी। इसे समीकरण दो से चिन्हित करें। हल में c का मान कुछ भी हो सकता है, क्योंकि जब हम y का अवकलन करते हैं तो c का मान शून्य हो जाता है, क्योंकि एक अचर का अवकलन शून्य होता है। विशिष्ट हल। एक एनवी कोटि के अवकल समीकरण के लिए विशिष्ट हल एक ऐसा हल है जिसमें अचर राशि c का एक विशिष्ट मान होता है। इस प्रकार के हल प्रारंभिक मान समस्याओं में होते हैं। अवकलन समीकरण dy बटा dx बराबर e की घात x माइनस दो का व्यापक हल y बराबर e की घात x माइनस दो x प्लस सी है, जब y शून्य बराबर तीन है। इसका तात्पर्य है x बराबर शून्य पर y बराबर तीन है। समीकरण दो में x तथा y का मान रखने पर हमें प्राप्त होता है c बराबर दो। अवकलन समीकरण का विशिष्ट हल है y बराबर e की घात x माइनस दो x जमा दो।
उदाहरण, अवकलन समीकरण dy बटा dx बराबर चार एक्स माइनस दो का विशिष्ट हल ज्ञात कीजिए। जब x बराबर तीन है, तब y बराबर पाँच दिया गया है। हल दिया गया है dy बटा dx बराबर चार एक्स माइनस दो dy बराबर चार एक्स माइनस दो dx। दोनों पक्षों का समाकलन करते हैं। Y के सापेक्ष एक का समाकलन बराबर x के सापेक्ष चार एक्स माइनस दो का समाकलन। Y बराबर दो एक्स वर्ग माइनस दो एक्स प्लस सी व्यापक हल है। जब y बराबर पाँच, x बराबर तीन हो, तब पाँच बराबर दो गुणा तीन वर्ग माइनस दो गुणा तीन प्लस सी। पाँच बराबर अट्ठारह माइनस सिक्स प्लस सी। पाँच माइनस बारह बराबर सी, सी बराबर माइनस सात। दी गई प्रारंभिक स्थिति के लिए विशिष्ट हल y बराबर दो एक्स वर्ग माइनस दो एक्स माइनस सात है। दिए हुए व्यापक हल वाले अवकल समीकरण का निर्माण। स्वच्छ अचर युक्त तथा एक्स वाई में एक दिए गए समीकरण से एक अवकलन समीकरण का निर्माण करने के लिए दिए गए समीकरण को x के सापेक्ष निरंतर उतनी बार अवकलित किया जाता है, जब तक एक स्वच्छ अचर न आ जाए। इन समीकरणों का उपयोग स्वच्छ अचर को हटाने के लिए किया जाता है। स्वच्छ अचर को हटाने से प्राप्त समीकरण को वांछनीय अवकलन समीकरण कहा जाता है। सामान्यतः यदि दो चरों के बीच का समीकरण में n स्वच्छ अचर हैं, तब इन स्वच्छ अचरों को हटाकर प्राप्त हुआ अवकलन समीकरण n कोटि का होगा। महत्वपूर्ण बिंदु। एक एक रेखा का समीकरण y बराबर mx plus c है, जहां m और c स्वच्छ अचर हैं। दो, मूल से होकर गुजरने वाली एक रेखा का समीकरण y बराबर mx होता है, जहां m एक स्वच्छ अचर है। तीन, वृत्त का समीकरण जिसका केंद्र hk तथा त्रिज्या r है, x माइनस एच पूरे का वर्ग प्लस y माइनस के पूरे का वर्ग बराबर r वर्ग है।
उदाहरण, वक्र कुल का अवकलन समीकरण ज्ञात कीजिए। Y बराबर m cos छह x plus n sin छह x, जहाँ m n स्वच्छ अचर हैं। हल दिया है y बराबर m cos छह x plus n sin छह x। इसे समीकरण एक से चिन्हित करें। समीकरण एक का x के सापेक्ष अवकलन लेने पर हम पाते हैं dy बटा dx बराबर माइनस छह m साइन छह x जमा छह n cos छह x। इसे समीकरण दो से चिन्हित करें। समीकरण दो का x के सापेक्ष अवकलन लेने पर हम पाते हैं d दो y बटा dx वर्ग बराबर माइनस छत्तीस m cos छह x minus छत्तीस n sign छह x। इसे इस प्रकार से लिखा जा सकता है। D दो y बटा dx वर्ग बराबर माइनस छत्तीस गुणा m cos छह x plus n sign छह x। इसे समीकरण तीन से चिन्हित करते हैं। समीकरण तीन में y का मान रखने पर हम पाते हैं d दो y बटा dx वर्ग बराबर माइनस छत्तीस वाई। अतएव d दो y बटा dx वर्ग प्लस छत्तीस वाई बराबर शून्य। यही वांछनीय अवकलज समीकरण है। प्रथम कोटि एवं प्रथम घात के अवकल समीकरण को हल करने की विधियाँ। पृथक्करणीय चर वाले अवकल समीकरण। अवकलज समीकरण निम्नलिखित रूप का होता है। Dy बटा dx बराबर fx बटा gy या gy बटा fx या fx गुणा gy। उन्हें क्रमशः इस तरह से लिखा जा सकता है। Gy dy बराबर fx dx या dy बटा gy बराबर dx बटा fx या dy बटा gy बराबर fx dx एवं इसके पश्चात वे समाकलित हों। उदाहरण, अवकल समीकरण को हल कीजिए। Dy बटा dx बराबर e की घात x minus y plus x वर्ग गुणा e की घात घटा y। हल दिया है dy बटा dx बराबर e की घात x घटा y plus x वर्ग गुणा e की घात घटा y।
दाएँ पक्ष से e की घात घटा y उभयनिष्ठ लेने पर हमें मिलता है dy बटा dx बराबर e की घात x plus x वर्ग गुणा e की घात घटा y। चरों का पृथक्करण करते हैं तथा हमें मिलता है e की घात y dy बराबर e की घात x plus x वर्ग dx। दोनों पक्षों का समाकलन करने पर हमें मिलता है y के सापेक्ष e की घात y का समाकलन बराबर x के सापेक्ष e की घात x जमा x वर्ग का समाकलन। अर्थात e की घात y बराबर e की घात x plus x घन बटा तीन प्लस c। ये दिए गए अवकलन समीकरण का व्यापक हल है। समघातीय अवकलन समीकरण। एक प्रथम अवकलज समीकरण के रूप में m x y dx जमा n x y dy बराबर शून्य को समघातीय कहा जाता है। यदि कैपिटल M और कैपिटल N दोनों गुणांक फलन समान घात के समघातीय समीकरण हों। हल विधि। प्रतिस्थापन y बराबर vx या x बराबर uy का उपयोग करते हैं। प्रतिस्थापन के बाद परिणामी समीकरण पृथक्करणीय समीकरण होता है। उदाहरण, अवकल समीकरण को हल कीजिए। Dy बटा dx बराबर x वर्ग y बटा x घन जमा y घन। हल दिया है dy बटा dx बराबर x वर्ग y बटा x घन जमा y घन। इसे समीकरण एक नाम दीजिए। ये एक समघातीय अवकलन समीकरण है। हम y बराबर vx रखेंगे। X के सापेक्ष दोनों तरफ़ अवकलन करने पर dy बटा dx बराबर x गुणा dv बटा dx जमा v। अतएव समीकरण एक को इस प्रकार लिखा जा सकता है। V जमा x गुणा dv बटा dx बराबर vx घन बटा x घन जमा v घन गुणा x घन। V जमा x गुणा dv बटा dx बराबर v बटा एक जमा v घन। X dv बटा dx बराबर v बटा एक जमा v घन घटा v।
जो बराबर होगा v घटा v घटा v की घात चार बटा एक जमा v घन के। दोनों पक्षों पर समाकलन करते हैं तथा हमें प्राप्त होता है x के सापेक्ष एक बटा x का समाकलन बराबर घटा v के सापेक्ष एक जमा v घन बटा v की घात चार का समाकलन। X के मोड का लॉग बराबर एक बटा तीन v घन घटा v के मोड का लॉग जमा लॉग c। Vx के मोड का लॉग बटा c बराबर एक बटा तीन v घन। ये इंगित करता है vx बटा c बराबर e की घात एक बटा तीन v घन। ये इंगित करता है कि y बटा c बराबर e की घात x घन बटा तीन y घन अथवा y बराबर c गुणा e घात x घन बटा तीन y घन। रैखिक अवकलन समीकरण। रैखिक अवकलन समीकरण dy बटा dx जमा py बराबर q का हल, जहाँ p और q केवल x के फलन हैं, निम्नलिखित हैं। जहाँ i dot f समाकलन गुणक का प्रतीक है तथा इसे नीचे दिए गए सूत्रों के माध्यम से प्राप्त किया जा सकता है। I dot f बराबर e की घात x के सापेक्ष p का समाकलन। यदि अवकलन समीकरण dx बटा dy जमा px बराबर q के रूप में हो, जहाँ p और q y के फलन हैं और न कि x के या अचर के। इस स्थिति में समाकलन समीकरण i dot f बराबर e की घात y के सापेक्ष p का समाकलन है और हल x गुणा i dot f बराबर y के सापेक्ष q गुणा i dot f का समाकलन जमा c है। नोट, यदि dy बटा dx का गुणांक इकाई न हो, तब इसे इस दौरान इकाई बनाया जाना चाहिए। उदाहरण, अवकलन समीकरण को हल कीजिए। हल दिया गया है dy बटा dx जमा तीन एक्स वर्ग y बराबर छह एक्स वर्ग। इसे समीकरण एक से चिन्हित करें। Px बराबर तीन एक्स वर्ग और qx बराबर छह एक्स वर्ग के साथ दिया हुआ समीकरण रैखिक है।
समाकलन गुणक को इस प्रकार प्राप्त किया जा सकता है। I dot F बराबर ई की घात x के सापेक्ष तीन एक्स वर्ग का समाकलन जो कि बराबर है e की घात x घन के। समीकरण एक को समाकलन गुणक से गुणा करने पर हमें मिलता है e की घात x घन गुणा dy बटा dx जमा तीन एक्स वर्ग गुणा e की घात x घन गुणा y बराबर छह एक्स वर्ग गुणा e की घात x घन अथवा d बटा dx गुणा e की घात x घन गुणा y बराबर छह एक्स वर्ग गुणा e की घात x घन। दोनों पक्षों का समाकलन करने पर हमारे पास है e की घात x घन गुणा y बराबर x के सापेक्ष छह एक्स वर्ग गुणा e की घात x घन का समाकलन बराबर दो गुणा e की घात x घन जमा c। Y के लिए हल करने पर हमें मिलता है y बराबर दो जमा c गुणा e की घात घटा x घन। क्या आप जानते हैं? गोटफ्रिएड विल्हेम लेबनीज ने चर पृथक्करण की विधि दी। उन्होंने रैखिक अवकलन समीकरण का हल भी प्रदान किया। सारांश, आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएँ। एक समीकरण जिसमें स्वतंत्र चर, आश्रित चर एवं उनके अवकलज सम्मिलित होते हैं, एक अवकलन समीकरण कहलाता है। अवकलन समीकरण की कोटि अवकल समीकरण में उपस्थित उच्चतम अवकलज होती है। अवकल समीकरण में उपस्थित उच्चतम कोटि के अवकलज की उच्चतम घात उस अवकलज समीकरण की घात कहलाती है। एक एनवी कोटि के अवकल समीकरण के लिए व्यापक हल एक ऐसा हल है जिसमें हल में अचर राशि c का मान बदल सकता है। एक एनवी कोटि के अवकल समीकरण के लिए विशिष्ट हल एक ऐसा हल है जिसमें अचर राशि c का एक विशिष्ट मान होता है। इस प्रकार के हल प्रारंभिक मान की समस्याओं में होते हैं। यदि दो चरों के बीच के समीकरण में n स्वैच्छ अचर सम्मिलित हो, तब इन स्वैच्छ अचरों को हटाकर प्राप्त अवकलन समीकरण n घातीय होगा।
पृथक्करणीय चर के साथ अवकलन समीकरण में सर्वप्रथम हम चरों का पृथक्करण करते हैं एवं फिर उनका समाकलन करते हैं। प्रथम कोटि के अवकलन समीकरण के निम्न रूप को समघातीय कहा जाता है। यदि दोनों गुणांक फलन m तथा n एक समान घात के समघातीय समीकरण हो। सर्वप्रथम हम y बराबर vx का मान रखते हैं तथा फिर परिणामी समीकरण पृथक्करणीय चर होता है। रैखिक अवकलन समीकरण dy बटा dx जमा py बराबर q का हल। Y गुणा समाकलन गुणक बराबर x के सापेक्ष q गुणा समाकलन गुणक का समाकलन जमा c, जहाँ i dot f समाकलन गुणांक का प्रतीक है, बराबर e की घात x के सापेक्ष p का समाकलन, जहाँ p तथा q x के फलन हैं। यदि अवकलन समीकरण के रूप में dx बटा dy जमा px बराबर q लिया जाता है, तब इसका हल है x गुणा समाकलन गुणांक बराबर y के सापेक्ष q गुणा समाकलन गुणांक का समाकलन जमा c, जहाँ i dot f बराबर e की घात y के सापेक्ष p का समाकलन, जहाँ p और q y के फलन हैं, न कि x या अचर के। परिचय। बच्चों, हम सभी अब अवकलज के बारे में जानते हैं। आज हम समाकलनों के बारे में जानेंगे। सर, समाकलन वे क्या हैं? क्या वे अवकलनों से संबंधित हैं? हाँ राहुल, समाकलन अवकलनों से संबंधित हैं। वे प्रति अवकलज हैं। क्या आप जो कह रहे हैं वो ये है कि यदि sin x का अवकलन cos x है, तब cos x का समाकलन sin x होगा? बहुत अच्छे राहुल। हाँ, मैं यही कह रहा हूँ। आओ मैं तुम सभी को समाकलनों के बारे में और बताता हूँ। इस पाठ में आप फलनों के समाकलनों के बारे में जानेंगे। उद्देश्य।
इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएँगे। समाकलन और अवकलन के बीच अंतर निकालना। प्रतिस्थापन द्वारा समाकलन निकालना। त्रिकोणमितीय सर्वसमिकाओं का उपयोग करके समाकलन निकालना। आंशिक भिन्नों का उपयोग करके समाकलन निकालना। खंडशः समाकलन निकालना। योगफल की सीमा के रूप में निश्चित समाकलन निकालना। कलन की आधारभूत प्रमेय का उपयोग करके निश्चित समाकलन निकालना और प्रतिस्थापन द्वारा निश्चित समाकलन निकालना। अवकलन के व्युत्क्रम प्रक्रम के रूप में समाकलन। यदि कैपिटल एफ़ ऑफ़ एक्स का अवकलन गुणांक एफ़ ऑफ़ एक्स है, अर्थात कैपिटल एफ़ ऑफ़ एक्स का d बटा डी एक्स बराबर है एफ़ ऑफ़ एक्स के, तब हम कहते हैं कि एफ़ ऑफ़ एक्स के प्रति अवकलज या समाकलन कैपिटल एफ़ और एक्स को निम्न रूप से लिखा जाता है। ये समाकलन की धारणा है। समाकलन के इस प्रतीक का आशय है एफ़ ऑफ़ एक्स समाकल्य है, एक्स समाकलन का चर है तथा dx x के सापेक्ष समाकलन को निरूपित करता है। किसी चर c के लिए निम्न समीकरण है। X के सापेक्ष का f समाकलन x का f जमा c है, जहाँ c एक स्वैच्छ अचर है। यह दिखाता है कि कैपिटल F of x तथा x का f जमा c दोनों एक ही फलन f of x के समाकलन हैं। इस प्रकार c के विभिन्न मानों के लिए हमें f of x के विभिन्न समाकलन प्राप्त होते हैं, अर्थात f of x का समाकलन निश्चित नहीं है। इस गुण के प्रभाव से कैपिटल F of x को f of x का निश्चित समाकलन कहा जाता है। अवकलन के व्युत्क्रम पराक्रम के रूप में समाकलन। कुछ महत्वपूर्ण समाकलन निम्नलिखित हैं।
अवकलन के व्युत्क्रम पराक्रम के रूप में समाकलन। कुछ अनिश्चित समाकलन के गुणधर्म निम्नलिखित हैं। एक, यदि c कोई अचर राशि है, तब f of x x का एक फलन है, तब x के सापेक्ष c गुणा f of x का समाकलन बराबर c गुणा x के सापेक्ष f of x का समाकलन। दो दो फलनों के योग या अंतर का समाकलन उनके समाकलनों के योग या अंतर के बराबर होता है, जो कि दिया हुआ है। यदि x के सापेक्ष f का समाकलन बराबर y x जमा c dash हो, तब x के सापेक्ष f एक ऑफ़ a x जमा b का समाकलन बराबर एक बटा a गुणा फाई ए एक्स जमा b जमा c है। उदाहरण, निम्न का समाकलन ज्ञात कीजिए। हल, दिया गया समीकरण निम्नलिखित है। समाकलन के गुणधर्म से हम इसे निम्न प्रकार लिख सकते हैं। अवकलन के व्युत्क्रम पराक्रम के रूप में समाकलन। अवकलन और समाकलन के बीच तुलना। अवकलन में एक फलन का अवकलज यदि अस्तित्व में हो तो एक इकाई फलन होता है, जहाँ समाकलन के रूप में एक फलन का समाकलन अद्वितीय नहीं है। अवकलन में एक बहुपद p के अवकलन के पश्चात परिणाम बहुपद होता है, जिसकी घात एक होती है, एवं जो कैपिटल P की घात से कम होती है। जहाँ समाकलन के रूप में एक बहुपद कैपिटल P के अवकलन के पश्चात परिणाम बहुपद होता है, जिसकी घात एक होती है, एवं जो कैपिटल P की घात से अधिक होती है। अवकलन में अवकलज का उपयोग कुछ भौतिक राशियों का मान ज्ञात करने के लिए किया जाता है, जैसे जब किसी समय t पर तय की गई दूरी ज्ञात हो तो एक गतिमान कण का वेग निकालने में, जहाँ समाकलन के रूप में समाकलन का उपयोग जब किसी समय t पर वेग ज्ञात हो तो तय की गई दूरी का परिकलन करने में किया जाता है।
समाकलन की विधियाँ। समाकलन की तीन विधियाँ हैं। वे हैं प्रतिस्थापन के द्वारा समाकलन, आंशिक भिन्न का उपयोग करके समाकलन निकालना और खंडशः समाकलन। प्रतिस्थापन के द्वारा समाकलन में हम एक स्वतंत्र चर को एक दूसरे चर में बदलते हैं। कुछ त्रिकोणमितीय सर्वसमिकाओं के समाकलन निम्न हैं। उदाहरण, निम्न का मूल्यांकन कीजिए। हल, चरण एक एक प्रतिस्थापन फलन u का चयन कीजिए। प्रतिस्थापन फलन u बराबर दो एक्स जमा तीन है। चरण दो dx का मान ज्ञात कीजिए। दो एक्स जमा तीन बराबर u। X के सापेक्ष अवकलन करने पर दो बराबर du बटा dx dx बराबर एक बटा दो du प्राप्त होगा। चरण तीन। प्रतिस्थापन करने पर निम्न प्राप्त होगा। X के सापेक्ष दो एक्स जमा तीन की घात चार का समाकलन बराबर u के सापेक्ष u की घात चार गुणा एक बटा दो का समाकलन। चरण चार। परिणामी समाकलन का समाकलन करने पर निम्न प्राप्त होगा। चरण पाँच। प्रारंभिक चर x पर लौटने पर हमें निम्न प्राप्त होगा। अतः हल है x के सापेक्ष दो एक्स जमा तीन की घात चार का समाकलन बराबर दो एक्स जमा तीन की घात पाँच बटे दस जमा सी। त्रिकोणमितीय सर्वसमिकाओं का उपयोग करके समाकलन निकालना। जब समाकल्य एक त्रिकोणमितीय फलन हो, तब हम त्रिकोणमितीय सूत्रों का उपयोग करके दिए गए फलन को मानक समाकलन या उनके बीज गणितीय योगफल में बदलते हैं। साइन वर्ग mx बराबर एक घटा कॉस दो एम एक्स बटे दो। कॉस वर्ग mx बराबर एक जमा कॉस दो एम एक्स बटे दो। साइन एम एक्स बराबर दो साइन एम एक्स बटे दो कॉस एम एक्स बटे दो। साइन घन एम एक्स बराबर तीन साइन एम एक्स घटा साइन तीन एम एक्स बटे चार। कॉस घन एम एक्स बराबर तीन कॉस एम एक्स जमा कॉस तीन एम एक्स बटे चार। टेन वर्ग एम एक्स बराबर सेक वर्ग एम एक्स घटा एक।
कॉट वर्ग एम एक्स बराबर कॉसेक वर्ग एम एक्स घटा एक। दो cos capital A cos capital B बराबर कॉस ए जमा बी जमा कॉस ए घटा बी। दो sine capital A cos capital B बराबर साइन ए जमा बी जमा साइन ए घटा बी। दो sine capital A sine capital B बराबर कॉस ए घटा बी घटा कॉस ए जमा बी। उदाहरण, मूल्यांकन कीजिए। X के सापेक्ष कॉस वर्ग तीन एक्स घटा पाँच का समाकलन। हल, निम्न समीकरण दिया है। सूत्र का उपयोग करने पर हमें प्राप्त होता है। X के सापेक्ष एक जमा कॉस दो गुणा तीन एक्स घटा पाँच बटे दो का समाकलन, जो कि बराबर है एक बटा दो गुणा x के सापेक्ष एक जमा कॉस छह एक्स घटा दस का समाकलन, जो बराबर होगा एक बटे दो गुणा x जमा एक बटे छह गुणा साइन छह एक्स घटा दस जमा सी के, जहाँ c स्वेच्छ अचर है। कुछ विशिष्ट फलनों का समाकलन। आइए अब हम कुछ नीचे दिए हुए विशेष समाकलनों के बारे में जानें। कुछ विशिष्ट फलनों का समाकलन। निम्न प्रकार के समाकलन। X के सापेक्ष एक बटा ए एक्स वर्ग जमा बी एक्स जमा सी का समाकलन तथा x के सापेक्ष एक बटा वर्गमूल ए एक्स वर्ग जमा बी एक्स जमा सी का समाकलन। कार्य नियम। चरण एक। निम्न रूप प्राप्त करने के लिए गुणांक x वर्ग को द्विघात समीकरण के बाहर लेकर गुणांक x वर्ग को संगत बनाते हैं। A गुणा x वर्ग जमा b बटा a गुणा x जमा c बटा a।
चरण दो। निम्नलिखित रूप प्राप्त करने के लिए x के गुणांक के आधे के वर्ग को जोड़कर एवं घटाकर x वर्ग तथा x वाले पदों में वर्ग को पूर्ण करते हैं। A गुणा x जमा b बटा दो ए वर्ग जमा c बटा a माइनस बी वर्ग बटा चार ए वर्ग। चरण तीन। समाकल्य को एक विशेष प्रकार के समाकलन में परिवर्तित किया जाता है। चरण चार। फलन का समाकलन ज्ञात कीजिए। निम्न प्रकार के समाकलन। X के सापेक्ष px जमा q बटा ax वर्ग जमा bx जमा c का समाकलन एवं x के सापेक्ष px जमा q बटा वर्गमूल ax वर्ग जमा bx जमा c का समाकलन। कार्य नियम। Px जमा q बराबर लैम्डा गुणा दो ए एक्स जमा b जमा म्यू रखने पर। इसका तात्पर्य है px जमा q बराबर लैम्डा गुणा द्विघात समीकरण का अवकलज जमा म्यू। दोनों पक्षों के गुणांक x और अचर पद की तुलना करने पर लैम्डा बराबर p बटा दो ए म्यू बराबर q घटा bp बटा दो ए। मानों को रखने के बाद समाकलन को विशेष समाकलन में परिवर्तित किया जाता है। उदाहरण एक। मूल्यांकन कीजिए। X के सापेक्ष एक बटा एक घटा नौ एक्स वर्ग का समाकलन। हल दिया है x के सापेक्ष एक बटा एक घटा नौ एक्स वर्ग का समाकलन। इसे निम्न प्रकार से भी लिखा जा सकता है। एक बटा नौ गुणा x के सापेक्ष एक बटा एक्स वर्ग घटा दो बटा तीन वर्ग का समाकलन। निम्न कथित सूत्र को लागू करने पर एक बटा नौ गुणा एक बटा दो गुणा दो बटा तीन गुणा x घटा दो के बहुलक का लॉग बटा तीन भाग x जमा दो बटा तीन जमा सी। एक बटा बारह गुणा तीन एक्स घटा दो के बहुलक का लॉग भाग तीन एक्स जमा दो जमा सी, जहाँ सी एक स्वैच्छ अचर है।
उदाहरण दो। मूल्यांकन करें। X के सापेक्ष एक बटा एक्स वर्ग जमा तीन एक्स जमा तीन का समाकलन। हल दिया है x के सापेक्ष एक बटा एक्स वर्ग जमा तीन एक्स जमा तीन का समाकलन। सर्वप्रथम तीन बटा दो वर्ग को जोड़कर तथा घटाते हुए x वर्ग तथा x वाले पदों में वर्ग को पूर्ण करते हैं। एक भाग x जमा तीन बटा दो वर्ग घटा नौ बटा चार जमा तीन का समाकलन बराबर एक भाग x जमा तीन बटा दो वर्ग जमा वर्गमूल तीन बटा दो वर्ग। निम्न कथित सूत्र को लागू करने पर हमें मिलता है एक भाग वर्गमूल तीन बटा दो टेन व्युत्क्रम x जमा तीन बटा दो बटा वर्गमूल तीन बटा दो जमा सी। दो बटा वर्गमूल तीन टेन व्युत्क्रम दो एक्स जमा तीन बटा तीन जमा सी, जहाँ सी एक स्वेच्छ अचर है। उदाहरण तीन। मूल्यांकन कीजिए। X के सापेक्ष छह एक्स जमा पाँच बटा वर्गमूल छह जमा x घटा दो एक्स वर्ग का समाकलन। हल। माना कि i बराबर x के सापेक्ष छह एक्स जमा पाँच बटा वर्गमूल छह जमा x घटा दो एक्स वर्ग का समाकलन। माना कि छह एक्स जमा पाँच बराबर कैपिटल ए एक घटा चार एक्स जमा कैपिटल बी। एक्स के गुणांकों को बराबर करने पर छह बराबर घटा चार ए। अतएव कैपिटल ए बराबर घटा तीन बटा दो। अचर पद को बराबर करने पर पाँच बराबर कैपिटल ए जमा कैपिटल बी। अतएव कैपिटल बी बराबर तेरह बटे दो। अतएव छह एक्स जमा पाँच बराबर घटा तीन बटा दो गुणा एक घटा चार एक्स जमा तेरह बटे दो। अतएव i बराबर x के सापेक्ष घटा तीन बटा दो गुणा एक घटा चार एक्स जमा तेरह बटा दो भाग वर्गमूल छह जमा x घटा दो एक्स वर्ग का समाकलन।
बराबर घटा तीन बटा दो गुणा x के सापेक्ष एक घटा चार एक्स भाग वर्गमूल छह जमा x घटा दो वर्ग x का समाकलन जमा तेरह बटा दो गुणा x के सापेक्ष एक बटा वर्गमूल छह जमा x घटा दो वर्ग x का समाकलन। इसे समीकरण एक से चिन्हित करें। छह जमा x घटा दो एक्स वर्ग बराबर t रखने पर। तब एक घटा चार एक्स dx बराबर dt। अब x के सापेक्ष एक घटा चार एक्स बटा वर्गमूल छह जमा x घटा दो एक्स वर्ग का समाकलन बराबर x के सापेक्ष एक बटा वर्गमूल t का समाकलन बराबर x के सापेक्ष t घात घटा एक बटा दो का समाकलन बराबर t की घात एक बटा दो भाग एक बटा दो बराबर दो वर्गमूल t बराबर दो वर्गमूल छह जमा x घटा दो वर्ग x। इसके अतिरिक्त x के सापेक्ष एक बटा वर्गमूल छह जमा x घटा दो वर्ग x का समाकलन बराबर x के सापेक्ष एक बटा वर्गमूल दो गुणा तीन जमा x बटा दो घटा x वर्ग का समाकलन बराबर एक बटा वर्गमूल दो गुणा x के सापेक्ष एक बटा वर्गमूल उनचास बटा सोलह घटा x वर्ग घटा x बटा दो जमा एक बटा सोलह का समाकलन। बराबर एक बटा वर्गमूल दो गुणा x के सापेक्ष एक बटा वर्गमूल सात बटा चार वर्ग घटा x घटा एक बटा चार वर्ग का समाकलन। निम्न कथित सूत्र का प्रयोग करने पर बराबर एक बटा वर्गमूल दो साइन व्युत्क्रम चार एक्स घटा एक बटा सात। समीकरण एक से आई बराबर घटा तीन गुणा वर्गमूल छह जमा x घटा दो एक्स वर्ग जमा तेरह बटा दो वर्गमूल दो साइन व्युत्क्रम चार एक्स घटा एक बटे सात जमा सी, जहाँ सी एक स्वेच्छ अचर है। आंशिक भिन्नों द्वारा समाकलन। Px बटा qx प्रकार के समाकलन को समाकल्य के आंशिक भिन्न में हल करके समाकलित किया जा सकता है, बशर्ते qx शून्य के बराबर न हो।
यदि px की घात qx से कम है तो परिमेय फलन को आंशिक भिन्न का उपयोग करते हुए समाकलित किया जा सकता है। यदि px की घात qx से अधिक हो, तब हम सबसे पहले लंबे विभाजन की प्रक्रिया का उपयोग करके घात को कम करते हैं और निम्नानुसार रूप बनाते हैं। Rx जमा fx बटा qx तथा फिर इसे आंशिक भिन्नों का उपयोग करके समाकलित करते हैं। आंशिक भिन्नों के विभिन्न रूप। एक, जब भाजक में गैर पुनरावृत्त रैखिक कारक सम्मिलित हैं, तब qx बराबर x घटा a गुणा x घटा b। यदि px जमा q बटा x घटा a गुणा x घटा b एक परिमेय फलन है तो इसका आंशिक भिन्न कैपिटल A बटा x घटा a जमा b बटा x घटा b है। दो, जब भाजक में गैर पुनरावृत्त तथा पुनरावृत्त रैखिक कारक सम्मिलित हैं, तब qx बराबर x घटा a वर्ग x घटा b। यदि px वर्ग जमा qx जमा r बटा x घटा a वर्ग गुणा x घटा b एक परिमेय फलन है तो इसका आंशिक भिन्न कैपिटल A बटा x घटा a जमा b बटा x घटा a वर्ग जमा c बटा x घटा b है। तीन, जब भाजक में गैर पुनरावृत्त द्विघात खंड सम्मिलित हों, जिसे आगे विभाजित नहीं किया जा सकता, तब qx बराबर x घटा a x वर्ग जमा bx जमा c। यदि px वर्ग जमा qx जमा r बटा x घटा a गुणा x वर्ग जमा bx जमा c एक परिमेय फलन हो, तब इसका आंशिक भिन्न कैपिटल A बटा x घटा a जमा bx जमा c बटा x वर्ग जमा bx जमा c है। चार, जब भाजक में एक पुनरावृत्त द्विघात खंड सम्मिलित हो, जिसे आगे विभाजित नहीं किया जा सकता, तब qx बराबर ax वर्ग जमा bx जमा c का वर्ग। यदि px वर्ग जमा qx जमा r बटा ax वर्ग जमा bx जमा c का वर्ग एक परिमेय फलन हो, तब इसका आंशिक भिन्न ax जमा कैपिटल B बटा ax वर्ग जमा bx जमा c जमा cx जमा d बटा ax वर्ग जमा bx जमा c के पूरे का वर्ग है।
उदाहरण, मूल्यांकन कीजिए। X के सापेक्ष पाँच एक्स बटा x जमा एक गुणा x वर्ग घटा चार का समाकलन। हल। माना कि i बराबर x के सापेक्ष पाँच एक्स बटा x जमा एक गुणा x वर्ग घटा चार का समाकलन। इसे इस प्रकार भी लिखा जा सकता है। बराबर x के सापेक्ष पाँच एक्स बटा x जमा एक गुणा x जमा दो गुणा x घटा दो का समाकलन। माना कि पाँच एक्स बटा x जमा एक गुणा x जमा दो गुणा x घटा दो बराबर कैपिटल A बटा x जमा एक जमा b बटा x जमा दो जमा c बटा x घटा दो। दोनों पक्षों में x जमा एक, x जमा दो, x घटा दो से गुणा करने पर पाँच एक्स बराबर कैपिटल A गुणा x जमा दो गुणा x घटा दो जमा b गुणा x जमा एक गुणा x घटा दो जमा c गुणा x जमा एक गुणा x जमा दो। गुणांक x वर्ग तथा x पदों की तुलना करने के बाद कैपिटल A बराबर पाँच बटा तीन, कैपिटल B बराबर घटा पाँच बटा दो, कैपिटल C बराबर पाँच बटा छह। अतएव पाँच एक्स बटा x जमा एक गुणा x जमा दो गुणा x घटा दो बराबर पाँच बटा तीन गुणा x जमा एक घटा पाँच बटा दो गुणा x जमा दो जमा पाँच बटा छह गुणा x घटा दो। अतएव i बराबर x के सापेक्ष पाँच बटा तीन गुणा x जमा एक घटा पाँच बटा दो गुणा x जमा दो जमा पाँच बटा छह गुणा x घटा दो का समाकलन बराबर पाँच बटा तीन एक्स जमा एक के बहुलक का लॉग घटा पाँच बटा दो एक्स जमा दो के बहुलक का लॉग जमा पाँच बटा छह एक्स घटा दो का बहुलक जमा सी, जहाँ सी एक स्वेच्छ अचर है।
खंडशः समाकलन। कार्य नियम। यदि u और v x के दो फलन हों, तब दो फलनों के गुणन का समाकलन बराबर पहला फलन गुणे दूसरे का समाकलन घटा पहले का अवकलन गुणे दूसरे फलन का समाकलन का समाकलन। यदि दो विभिन्न प्रकार के फलन हों, तब हम पहले फलन का चयन उस फलन के रूप में कर सकते हैं जिसका प्रथमाक्षर शब्द आईलेट में सबसे पहले आता है। यहाँ कैपिटल I का मतलब है प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन। कैपिटल एल का मतलब है लघुगणकीय फलन। कैपिटल ए का मतलब है बीजगणितीय फलन। कैपिटल टी का मतलब है त्रिकोणमितीय फलन। और कैपिटल ई का मतलब है चरघातांकीय फलन। इस स्थिति में दोनों फलन यदि त्रिकोणमितीय हैं, तब इस फलन को द्वितीय फलन के रूप में लेते हैं, जिसका समाकलन सरल है। और यदि दोनों फलन बीजगणितीय हैं, तब इस फलन को प्रथम फलन के रूप में लेते हैं, जिसका अवकलज सरल है। उदाहरण, मूल्यांकन कीजिए। X के सापेक्ष x सेक वर्ग 2x का समाकलन। हल, माना कि i बराबर x के सापेक्ष x सेक वर्ग 2x का समाकलन। खंडशः समाकलन का प्रयोग करने पर i बराबर x गुणा x के सापेक्ष x सेक वर्ग 2x का समाकलन घटा x गुणा सेक वर्ग 2x के समाकलन का अवकलन का समाकलन। I बराबर x गुणा x के सापेक्ष x सेक वर्ग 2x का समाकलन घटा एक गुणा सेक वर्ग 2x का समाकलन का समाकलन। I बराबर x गुणा टेन दो एक्स घात दो घटा एक बटा दो गुणा x के सापेक्ष टेन दो एक्स का समाकलन। I बराबर x गुणा टेन दो एक्स घात दो जमा एक बटा चार कॉस दो एक्स जमा सी के बहुलक का लॉग, जहाँ c एक स्वेच्छ अचर है।
खंडशः समाकलन। विभिन्न प्रकार के समाकलन। X के सापेक्ष e घात x गुणा एफ़ एक्स जमा f डैश x का समाकलन बराबर e घात x गुणा एफ़ एक्स जमा c, जहाँ c एक स्वच्छ अचर है। तीन और मानक समाकलन हैं। समाकलन वर्गमूल a वर्ग घटा x वर्ग बराबर x बटा दो गुणा वर्गमूल a वर्ग घटा x वर्ग जमा a वर्ग बटा दो साइन व्युत्क्रम x बटा a जमा c। समाकलन वर्गमूल a वर्ग जमा x वर्ग बराबर x बटा दो गुणा वर्गमूल a वर्ग जमा x वर्ग जमा a वर्ग बटा दो x के बहुलक का लॉग जमा वर्गमूल a वर्ग जमा x वर्ग जमा c। समाकलन वर्गमूल x वर्ग घटा a वर्ग बराबर x बटा दो गुणा वर्गमूल x वर्ग घटा a वर्ग घटा a वर्ग बटा दो x के बहुलक का लॉग जमा वर्गमूल x वर्ग घटा a वर्ग जमा c, जहाँ c स्वच्छ अचर है। उदाहरण, मूल्यांकन कीजिए। X के सापेक्ष वर्गमूल तीन एक्स वर्ग घटा नौ का समाकलन। हल दिया है। X के सापेक्ष वर्गमूल तीन एक्स वर्ग घटा नौ का समाकलन। इसे इस प्रकार भी लिखा जा सकता है। वर्गमूल तीन गुणा x के सापेक्ष वर्गमूल x वर्ग घटा तीन का समाकलन। वर्गमूल तीन गुणा x के सापेक्ष वर्गमूल x वर्ग घटा वर्गमूल तीन वर्ग का समाकलन। नीचे दिया गया सूत्र प्रयोग करने पर वर्गमूल तीन गुणा x बटा दो गुणा वर्गमूल x वर्ग घटा वर्गमूल तीन वर्ग घटा वर्गमूल तीन वर्ग बटा दो एक्स के बहुलक का लॉग जमा वर्गमूल x वर्ग घटा वर्गमूल तीन वर्ग जमा सी। इसे इस प्रकार भी लिखा जा सकता है।
वर्गमूल तीन गुणा x बटा दो गुणा वर्गमूल x वर्ग घटा तीन घटा तीन बटा दो x के बहुलक का लॉग जमा वर्गमूल x वर्ग घटा तीन जमा c, जहाँ c एक स्वच्छ अचर है। निश्चित समाकलन। माना कि किसी फलन f of x का कोई प्रति अवकलज या समाकलन कैपिटल F of x है, तब स्वतंत्र चर x के दोनों मानों a तथा b के लिए अंतर कैपिटल F of b घटा कैपिटल F of a को a से b की ओर f of x का निश्चित समाकलन कहते हैं तथा इसे निम्न प्रकार से प्रदर्शित किया जाता है। निम्न सीमा a तथा उच्च सीमा b के साथ x के सापेक्ष f of x का समाकलन। इस प्रकार निम्न सीमा a तथा उच्च सीमा b के साथ x के सापेक्ष f of x का समाकलन बराबर कैपिटल F of b घटा कैपिटल F of a, जहाँ f of x का प्रति अवकलज या समाकलन कैपिटल F of x है। A और b समाकलन की सीमाएँ कहलाती हैं। A एक निम्न सीमा तथा b एक उच्च सीमा है। प्रायः कैपिटल F of b घटा capital F of a. Capital F of x निम्न सीमा a तथा उच्च सीमा b वाले लेखन का संक्षिप्तीकरण है। निश्चित समाकलन। योग की सीमा के रूप में निश्चित समाकलन। माना कि f of x x का कोई फलन है, जो संवृत्त अंतराल ए बी पर संतत है। एक प्राकृत संख्या n के लिए h परिभाषित है। H बराबर b घटा a बटा n। योग की सीमा h गुणा a का f जमा a जमा h का f जमा a जमा दो h का f इत्यादि a जमा n घटा 1 का f गुणा h तक। इस तरह n के अनंत तक पहुँचने को अंतराल a b पर फलन f of x का निश्चित समाकलन कहा जाता है तथा इसे निम्न प्रकार से निरूपित किया जाता है। निम्न सीमा a तथा उच्च सीमा b के साथ x के सापेक्ष f of x का समाकलन।
अतएव निम्न सीमा a तथा उच्च सीमा b के साथ x के सापेक्ष f of x का समाकलन बराबर सीमा h approaches शून्य h गुणा a का f जमा a जमा h का f जमा a जमा दो h का f इत्यादि a जमा n घटा एक का f गुणा h तक। हम निश्चित समाकलन को परिभाषित कर चुके हैं, जहाँ निम्न सीमा उच्च सीमा से कम है। यदि a b से बड़ा है, तब हम परिभाषित करते हैं। निम्न सीमा a तथा उच्च सीमा b के साथ x के सापेक्ष f of x का समाकलन बराबर घटा निम्न सीमा b तथा उच्च सीमा a के साथ x के सापेक्ष f of x का समाकलन। हम निम्न को भी परिभाषित करते हैं। निम्न सीमा b तथा उच्च सीमा a के साथ x के सापेक्ष f of x का समाकलन बराबर शून्य। उदाहरण, योग द्वारा निश्चित समाकलन का मूल्यांकन कीजिए। X के सापेक्ष x जमा चार का समाकलन जहाँ निम्न सीमा शून्य तथा उच्च सीमा तीन है। हल, माना कि i बराबर x के सापेक्ष x जमा चार का समाकलन जहाँ निम्न सीमा शून्य तथा उच्च सीमा तीन है। X के सापेक्ष f of x का समाकलन जहाँ निम्न सीमा शून्य तथा उच्च सीमा तीन है, उससे i की तुलना करने पर a बराबर शून्य, b बराबर तीन, f of x बराबर x जमा चार, h बराबर b घटा a बटा n बराबर तीन घटा शून्य बटा n बराबर तीन बटा n, n प्राकृत संख्या के अंतर्गत आता है। अतएव i बराबर लिमिट h approaches शून्य h गुणा a का f जमा a जमा h का f जमा a जमा दो h का f जमा इत्यादि a जमा n घटा एक का f गुणा h तक बराबर लिमिट h approaches शून्य h गुणा शून्य का f जमा h का f जमा दो h का f जमा आगे n घटा एक का f गुणा h तक।
बराबर लिमिट h approaches शून्य h गुणा शून्य जमा चार जमा h जमा चार जमा दो h जमा चार जमा आगे n घटा एक का f गुणा h जमा चार तक। बराबर लिमिट h approaches शून्य h गुणा h गुणा एक जमा दो जमा आगे n घटा n जमा चार n तक। N h का मान तीन रखने पर। बराबर सीमा h approaches शून्य, तीन घटा h गुणा तीन बटा दो जमा चार गुणा तीन। बराबर तीन घटा शून्य गुणा तीन बटा दो जमा बारह। बराबर तैंतीस बटा दो। आधारभूत कलन प्रमेय। क्षेत्र फलन। माना कि y बराबर f of x है तथा वक्र से घिरे भाग का क्षेत्रफल है x के सापेक्ष f of x का समाकलन, जहाँ निम्न सीमा a तथा उच्च सीमा b है। माना कि x एक बिंदु इस तरह है कि x a, b के अंतर्गत आता है। चित्र से x के सापेक्ष f of x का समाकलन, जहाँ निम्न सीमा a तथा उच्च सीमा x है, रेखा युक्त भाग के क्षेत्र को दर्शाता है। हम इसे क्षेत्रफलन कैपिटल A of x कह सकते हैं। कैपिटल A of x बराबर x के सापेक्ष f of x का समाकलन, जहाँ निम्न सीमा a तथा उच्च सीमा x है। समाकलन गणित की प्रथम आधारभूत प्रमेय। माना कि f बंद अंतराल a b पर एक सतत फलन है तथा माना कि कैपिटल A of x एक क्षेत्र फलन है, तब a b के अंतर्गत x के सभी मानों के लिए कैपिटल A dash x बराबर f of x। समाकलन गणित की द्वितीय आधारभूत प्रमेय। माना कि f बंद अंतराल a b पर परिभाषित एक सतत फलन है तथा कैपिटल F f का प्रति अवकलज या समाकलन है, तब x के सापेक्ष f of x का समाकलन, जहाँ निम्न सीमा a तथा उच्च सीमा b है, बराबर कैपिटल F of x, जहाँ निम्न सीमा a तथा उच्च सीमा b है, बराबर f of b घटा f of a।
उदाहरण, निश्चित समाकलन का मूल्यांकन कीजिए। X के सापेक्ष एक बटा x का समाकलन, जहाँ निम्न सीमा दो तथा उच्च सीमा चार है। हल, हमें ज्ञात है x के सापेक्ष एक बटा x का समाकलन, जहाँ निम्न सीमा दो तथा उच्च सीमा चार है। कैलकुलस की आधारभूत प्रमेय से x के सापेक्ष एक बटा x का समाकलन, जहाँ निम्न सीमा दो तथा उच्च सीमा चार है, बराबर x के बहुलक का लॉग, जहाँ निम्न सीमा दो तथा उच्च सीमा चार है। बराबर चार के बहुलक का लॉग घटा दो के बहुलक का लॉग, बराबर लॉग चार घटा लॉग दो। लघु गणक के गुणधर्म का उपयोग करने पर हम इसे इस प्रकार लिख सकते हैं। बराबर लॉग चार बटा दो बराबर लॉग दो। उदाहरण, आइए इसे एक उदाहरण की सहायता से समझते हैं। मूल्यांकन कीजिए। X के सापेक्ष cos x बटा एक जमा साइन वर्ग x का समाकलन, जहाँ निम्न सीमा शून्य तथा उच्च सीमा पाई बटा दो है। हल, माना कि i बराबर x के सापेक्ष cos x बटा एक जमा साइन वर्ग x का समाकलन, जहाँ निम्न सीमा शून्य तथा उच्च सीमा पाई बटा दो है। माना कि z बराबर g of x बराबर sin x, x के सापेक्ष अवकलन करने पर dz बटा dx बराबर cos x, dz बराबर cos x dx। अब हम नई सीमा निकालेंगे। जब x बराबर पाई बटा दो, ये इंगित करता है कि z बराबर g of पाई बटा दो बराबर साइन पाई बटा दो बराबर एक, एवं जब x बराबर शून्य हो तो ये इंगित करता है कि z बराबर g of शून्य बराबर साइन शून्य बराबर शून्य। अतएव x के सापेक्ष cos x बटा एक जमा साइन वर्ग x का समाकलन, जहाँ निम्न सीमा शून्य तथा उच्च सीमा पाई बटा दो है, z के सापेक्ष एक बटा एक जमा z वर्ग का समाकलन, जहाँ निम्न सीमा शून्य तथा उच्च सीमा एक है।
बराबर टेन व्युत्क्रम z, जहाँ निम्न सीमा शून्य तथा उच्च सीमा एक है। बराबर टेन व्युत्क्रम एक माइनस टेन व्युत्क्रम शून्य बराबर पाई बटा चार घटा शून्य बराबर पाई बटा चार। निश्चित समाकलनों के कुछ गुणधर्म। गुणधर्म निम्नलिखित हैं। क्या आप जानते हैं? सर आइजैक न्यूटन ने स्वतंत्र रूप से कलन विकसित किया। सारांश। आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएँ। यदि कैपिटल एफ़ ऑफ़ एक्स का अवकलन गुणांक एफ़ ऑफ़ एक्स है, अर्थात d बटा d x capital F of x बराबर एफ़ ऑफ़ एक्स, तब हम कहते हैं कि एफ़ ऑफ़ एक्स का प्रति अवकलज या समाकलन कैपिटल एफ़ ऑफ़ एक्स है, एवं जिसे निम्न प्रकार से लिखा जाता है। X के सापेक्ष f का समाकलन कैपिटल एफ़ ऑफ़ एक्स है। समाकलन की तीन विधियाँ हैं। प्रतिस्थापन द्वारा समाकलन, आंशिक भिन्न द्वारा समाकलन और खंडशाह समाकलन। प्रतिस्थापन द्वारा समाकलन की विधि में हम एक स्वतंत्र चर को एक दूसरे चर में बदलते हैं। यदि एक समाकल्य एक त्रिकोणमितीय फलन है, तब हम त्रिकोणमिति के सूत्रों का उपयोग करके दिए गए फलन को मानक समाकलनों में अथवा उनके बीज गणितीय योग में बदलते हैं। Px बटा qx को समाकल्य के आंशिक भिन्न में हल करके समाकलित किया जा सकता है, बशर्ते qx शून्य के बराबर न हो।
यदि u और v x के दो फलन हैं, तब दो फलनों के गुणन का समाकलन बराबर प्रथम फलन गुणे द्वितीय फलन का समाकलन घटा प्रथम फलन का समाकलन गुणे द्वितीय फलन का समाकलन का समाकलन। माना कि किसी फलन f of x का कोई प्रति अवकलज या समाकलन कैपिटल F of x है, तब स्वतंत्र चर x के दो मानों a तथा b के लिए अंतर कैपिटल F of b घटा कैपिटल F of a को a से b की ओर f of x का निश्चित समाकलन कहते हैं, तथा इसे निम्न सीमा a तथा उच्च सीमा b के साथ x के सापेक्ष f of x के समाकलन द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। इस प्रकार निम्न सीमा a तथा उच्च सीमा b के साथ x के सापेक्ष f of x का समाकलन बराबर fb घटा fa। योग की सीमा के रूप में अंतराल a, b पर फलन f of x का निश्चित समाकलन निम्न सीमा a तथा उच्च सीमा b के साथ x के सापेक्ष f of x का समाकलन बराबर सीमा h अप्रोचेस शून्य h गुणा a का f जमा a जमा h का f जमा a जमा दो h का f जमा इत्यादि a जमा n घटा a का f गुणा h तक, जहाँ h बराबर b घटा a बटा n। समाकलन गणित की आधारभूत प्रमेय। निम्न सीमा a तथा उच्च सीमा b के साथ x के सापेक्ष fx का समाकलन बराबर निम्न सीमा a तथा उच्च सीमा b के साथ कैपिटल F of x बराबर f of b घटा f of a।